दोस्तों, किसे भी इंसान का व्यक्तित्व, उसके काम, उसके विवहार और उसके बूल चाल के तरीके से पता लग जाता है। आज हम इसी personality test से आपको रूबरू कराएंगे, जिसके जरिये आप खुद को और बहतर जान सकेंगे। आज की तस्विर में चांद और समंदर दिखाए गए हैं। इन चार तस्विरों में कुछ अंतर है। अब आप चार में से कोई एक तस्विर चुनिए जो आपकी personality के बार में बताएगी। तो चुने अपने पसंद का एक तस्विर। पहली तस्विर। अगर आपनी इस तस्विर को चुना है, तो इसका मतलब है कि आप बहुत खास हैं। चांद दाहिने तरफ है। और समुद्र की लहरे शान्त हैं। जिसका मतलब है कि आप बिहद शांत प्रु हैं आप हर दिन अपने दिमाग को अपने च्छाओं के पूर्ति के लिए प्रोत्साहित करते हैं आप अपने लक्ष को पाने से पहले नहीं रुखते जिसके वज़ा से आपको आपार खुशी की प्राप्ती होती है जब आप कलपना की दुनिया में खोए रहते हैं तब भे आ आप भली भाती जानते हैं और आप इसी हिसाब से काम भी करते हैं जब प्यार और दोस्ती की बात आती है तब भी आप बदलते नहीं हैं और इसलिए अपने पार्टनर सालों साल नहीं बदलते आप जिंदिगी भर के लिए दोस्ती करते हैं भविश्य के लिए आपकी मजबूत प्रशनालिटी को दर्शाती है जो की अकल्पनी रुप से भावुक होते हैं ये लोग जब फैसला करते हैं तो सबसे ज़्यादा अपने दिल की सुनते हैं ऐसे लोग बेहद दयालू इमानदार और उदार होते हैं ये लोग अपने जैसे ही लोगों की तलाश में र जबते हैं कि अगर आपको खुश रहना है तो आपको इस खुशी को महसूस भी करना होगा और खुद को यकिन दिलवाना होगा कि आपकी जिंदगी बहतरीन है इनकी जिंदगी सालों साल एक जैसी रहती है चाहे वो इनके दोस्त हूं एक ही रेस्टोरेंट में हर बार खान खाने की आदत हो या फिर चुट्टी वाले दिन घर के बुजुर्गों के यहां जाने की आदत ये लोग दूसरों को हमेशा खुश रखना चाहते हैं क्योंकि इस बात में विश्वस रखते हैं कि जिंदगी की ट्रेन का इंजन खुशी ही है ये लोग थोड़े प्रेता का गुणा आ जाता है तो फिर इन्हें कोई पीछे नहीं छोड़ सकता तिसरी तस्वीर तिसरी तस्वीर में बना चांद बाई तरफ है और समुद्र की लहरे शांत हैं क्या आप इसका मतलब जानते हैं नहीं तो जान लीजे आप उन लोगों में से हैं जो हमेशा औससस से ज्यादा बहतर बनना चाहते हैं इसके लिए आप साइंस से जुड़े आर्टिकल लिख कर या फिर बड़े साहित्तिकारों की रचनाएं पढ़कर यहां तक की लोजिकल सवालों का हल जान कर अपने ज्यान को बढ़ाते हैं आपके तीज दिमाग से कोई चीज नही चुटती और आपके अंतरमन की आवाज आपको हमेशा कई मुश्किल हालात से बाहर निकाल देती है अगर समाजिक तोर पर बात करें तो दोस्तों का एक बड़ा ग्रूप हमेशा आपके आसपस रहता है लेकिन जब काम की बात आती है तो आप इसे अकेले करने में ही विश आवा जाता है लेकिन जैसे ही आप इसके बारे में गहनता से सोचते हैं तो आपको समझ आ जाता है कि आपको भी वहां तक पहुचने के लिए कड़ी महनत की जरूरत है बात करने और किसी भी मुद्दे पर बहस करने की आप में आपार छमता है आप जिससे भी मिलते हैं उस शान्ती बनाया रखना शामिल है आप हमेशा चीजों को बेहद सहजिता के साथ करते हैं खास कर कि आप जब कोई फैसला लेते हैं तो वो बेहद धैरी के साथ करते हैं जानने की एक्षा आपके अंदर कुट कुट कर भरी हुई है आपको अपने आसपास मौजूत चीजों को उचानने की आपशकता है आपको अपने दोस्तों के साथ बाहर जाकर मस्ती करना बहुत पसंद है अपने पार्टनर के साथ बहतरी निशाम कुजारने से भी आपकभी नहीं कत्राते आप उर्जा से भरे हुए है इसलिए आप हमेशा कुछ नकुछ करना चाहते हैं पहारों की सेर करना आपको बहत पसंद है आप बंजी जंपिंग और रिवर रिप्टिंग जैसे रोमांच से भरपूर काम करने से भी नहीं चुकते इन सभी के बाद आपको आराम करने की जरुरत है और कभी भी अपने दोस्तों और पार्टनर के साथ आराम करना ना भूलें थोड़ा वक्त निकालें और महसूस करें कि दुनिया बहुत खुपसूरत है और इस खुपसूरती का आप मचा लें दोस्तों कैसी लगी यह जानकारी आप हमें जरुर बताएं और पर दोस्तों और समंद्यू के साथ इस वीडियो को शेयर अवश्य करें इस वीडियो बसतना ही अग खुश रहे खुश रहे धन्यवाद